बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक जो है वो tissue culture है। Tissue culture क्या होता है इसके हवाले से डिटेल से हम पढ़ेंगे। यहाँ पे बुक देखेंगे। वो कह रहे हैं कि tissue culture is the growth of tissue and cells separate from organisms. Separate from organisms. Organism क्या हो सकता है? ऑर्गेनिज्म प्लांट भी हो सकता है। ऑर्गेनिज्म क्या हो सकता है? ऑर्गेनिज्म एनिमल भी हो सकता है। ठीक है, तो tissue culture हमारे पास वो टेक्निक है जिसमें हम एक पेरेंट ऑर्गेनिज्म, फॉर एग्जांपल एक प्लांट हम ले लेते हैं, ये उसके क्या है, रूट है, ये उसके फॉर एग्जांपल क्या है, लीफ है एक, जिसमें हम पेरेंट ऑर्गेनिज्म से कोई tissue या कोई सेल कलेक्ट कर लेते, फिर उसी सेल को या उसी tissue को जो पेरेंट सेल, जो पेरेंट प्लांट से हमने कलेक्ट किया होता है, उसको हम क्या कर लेते, एक मीडियम के अंदर ग्रो करते हैं। और मीडियम क्या होता है? मीडियम वो चीज़ होती है जिसमें हर वो न्यूट्रिएंट मौजूद होता है जो इस नए प्लांट को ग्रो करने के लिए क्या होता है, ज़रूरी होता है। जो एक नए प्लांट को, छोटा सा प्लांट जो अभी हम ग्रो कर रहे हैं tissue culture technique के ज़रिए, जिसके लिए क्या होता है, उसकी उसके लिए ज़रूरत होती है, उसकी ग्रोथ के लिए, उसकी बढ़ोतरी के लिए, उसके बढ़ने के लिए ज़रूरत होती है, वो हम क्या कर लेते हैं, इसी मीडियम के अंदर पुट कर लेते हैं। एडवांस में पहले से हमने रखा होता है, मीडियम इस तरह हमने बनाई होती है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि सेपरेट फ्रॉम द ऑर्गेनिज्म, इस पार्ट को, इस सेल को हमने पेरेंट ऑर्गेनिज्म से क्या किया, सेपरेट किया। वो आया सेल था या tissue था, सेल या tissue को हमने सेपरेट किया, फिर उसकी क्या की हमने, ग्रोथ की, उसको बढ़ा दिया इस तरह। इसको हम क्या कहते हैं, tissue culture कहते हैं। This is typically facilitated by the use of liquid semi solid growth medium such as broth और agar. और ये पूरा प्रोसेस कौन फैसिलिटेट करता है, ईजीएस्ट बनाते हैं, आसान बनाते हैं, बाय द यूज़ ऑफ, जब हम कौन सा मीडियम इस्तेमाल कर लेते हैं, लिक्विड या सेमी सॉलिड ग्रोथ मीडियम। कौन सा, लिक्विड भी होगा और सेमी सॉलिड। सेमी सॉलिड का मतलब क्या होता है, फुल जो होता है प्रॉपर ओवरऑल जो है सॉलिड फॉर्म में नहीं होता, ठोस फॉर्म में नहीं होता, मतलब क्या है, दरमियाना होता है। ना आपको प्रॉपर उसको लिक्विड कह सकते हैं और ना प्रॉपर आप उसको सॉलिड कह सकते हैं। वो मीडियम हम इस्तेमाल कर सकते हैं और उन मीडियम में से एक क्या है, ब्रॉथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर एगर इस्तेमाल कर सकते हैं, या ब्रॉथ इस्तेमाल करें मीडियम के लिए या फिर एगर इस्तेमाल करेंगे।
Tissue culture produces clones in which all the product of cell have same genotype. दो यहाँ पे टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल हो रही है, एक क्लोन इस्तेमाल हो रहा है और दूसरा कौन सा इस्तेमाल हो रहा है, जीनोटाइप। क्लोन का मतलब क्या होता है? क्लोन का मतलब ये होता है एग्जैक्ट सेम कॉपी। एग्जाम्पल मैं एक आपको दे देता हूँ कि फॉर एग्ज़ाम्पल किस तरह कॉपी, आप अपने मोबाइल से एक अपना पिक्चर बनाना चाहते हो, मोबाइल से क्या बनाना चाहते हो, पिक्चर बनाना चाहते हो। जब आप अपना पिक्चर खींच लेते हो तो उस मोबाइल के अंदर, डिस्प्ले के अंदर जो आपका पिक्चर आ जाता है, जो आपकी तस्वीर आ जाती है, आया वो आपकी तरह होती है या मुख्तलिफ होती है, वो एग्जैक्टली आपकी तरह होगी। तो इट मीन्स कि वो पिक्चर जो है आपका क्या हो गया, क्लोन हो गया, आपकी कॉपी है, एग्जैक्ट कॉपी। जिस तरह आपका फेस का फिगर है उसी कैमरे के अंदर जो तस्वीर खींच खींची आपने वो भी सेम आपकी तरह होगी, वही नाक, वही फेस, सारा सब कुछ वही होगा। तो ये इसको हम क्या कहते हैं, क्लोन। ठीक है, tissue culture के ज़रिए हम क्या बनाते हैं, क्लोन बनाते हैं। और किस टाइप के क्लोन बनाते हैं, एग्जैक्ट कॉपी बनाते हैं, इस पेरेंट प्लांट की एग्जैक्ट कॉपी बनाते हैं। ऑल द प्रोडक्ट cells, अब इस ये जो नया प्लांट बन रहा है इसमें जितने भी सेल आएंगे, जितने भी सेल होंगे हैव द सेम जीनोटाइप, उसके जीनोटाइप क्या होंगे, सेम होंगे। जीनोटाइप से क्या मुराद है? नॉर्मली बायो में दो टर्मिनोलॉजी हम पढ़ते हैं, एक आपके पास क्या होता है, फिनोटाइप। क्या होता है, फिनोटाइप, जबकि दूसरा जो होता है वो जीनोटाइप होता है। फिनोटाइप आपके पास क्या होता है, जो फिजिकल अपीयरेंस होती है, जो आपकी एक्सटर्नल अपीयरेंस है, फिजिकल, ठीक है, जो एक्सटर्नल आपके फिजिकल अपीयरेंस है उसको हम क्या कहते हैं, फिनोटाइप। और जब उसको हम जीनोटाइप से रिमूव कर लेते, जीनो, फिनो को हम किससे रिप्लेस करते, जीनो से, ठीक है। तो हमारे पास जब हम किस चीज़ की किसको चेक करते, जीन्स को, किसको, और आपको पहले से पता है कि जीन्स हमारे पास कहाँ पे होते हैं, डीएनए में होते हैं, ठीक है। जब हम जीन्स को चेक करते तो एक बेस्ट एग्जांपल से फिनोटाइप और जीनोटाइप हम एक्सप्लेन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जांपल आपके, आपकी जो आई है वो बाहर एक्सटर्नली जो आपको नज़र आती है शीशे में या दूसरे बंदे को जो नज़र आ रही है वो बेसिकली क्या है, वो फिनोटाइप है। ये उसकी एक्सटर्नल बाहर से नज़र आने वाला स्ट्रक्चर है। जबकि ये आई जिस जीन के ज़रिए, जिस ट्रांसलेशन प्रोसेस के ज़रिए, ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन प्रोसेस के ज़रिए बनी गई, बनी हुई है, जब आपकी बर्थ हो रही थी, जब आप पैदा हो रहे थे, उस टाइम जिस जिन ने इसके स्ट्रक्चर कंट्रोल किया हुआ था वो किस में आता है, वो जीनोटाइप में आता है। जब आप जीन स्टडी करते हैं तो जीनोटाइप, और जब आप फिजिकल बाहर स्ट्रक्चर स्टडी करते हो तो उसको हम क्या कहते हैं, फिनोटाइप कहते हैं। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि tissue culture प्रोड्यूस क्लोन्स, एक ऐसे टाइप के क्लोन्स काफ़ी बनते हैं उस tissue culture मेथड के ज़रिए, टेक्निक के ज़रिए, जिसमें जितने भी सेल आएंगे उसमें जीनोटाइप क्या होगा, सेम होगा। मतलब क्या है कि अगर इसमें कोडिंग है वन थ्री फाइव फॉर एग्जांपल, इसके जीन में क्या है वन थ्री फाइव है, तो ये जो नया प्लांट, छोटा सा प्लांट भी बनेगा, इसमें भी हमारे पास कोडिंग क्या होगा, वन थ्री फाइव इसी तरह होगा, एग्जैक्टली सेम होंगे। उसके जीन्स क्या होंगे, सेम होंगे, कोई उसमें कोई फ़र्क नहीं आएगा, अनलेस तब तक जब क्या ना हो जाए, क्या मसला ना आ जाए, जब तक उसमें म्यूटेशन ना आ जाए। अनलेस अफेक्टेड बाय म्यूटेशन, उस वक्त तक ये जीन सेम होंगे जब उसी कल्चर के अंदर अगर कोई चेंजेस नहीं। म्यूटेशन का मतलब क्या होता है, मॉडिफिकेशन, कोई चेंजेस उसमें ना आए। एक्सटर्नल फैक्टर भी हो सकती है म्यूटेशन के लिए या इंटरनल फैक्टर भी हो सकती है। अफेक्टेड, जब तक म्यूटेशन उसके ऊपर असर ना करे तब तक वो छोटा सा प्लांट जो आप अभी ग्रो कर रहे हो tissue culture technique के ज़रिए, तब तक वो क्या रहेगा, वो सेम रहेगा पेरेंट की तरह, बिल्कुल उसमें कोई फ़र्क नहीं होगा। In the following section a list apparatus and main step of tissue culture are given. आपको यहाँ पे इसी सेक्शन के अंदर क्या दिया हुआ है, अपैरेटस दिए हुए है कि ये अपैरेटस tissue culture के अंदर इस्तेमाल हो रहा है। उसमें जो सबसे पहले हमारे पास है वो कौन सा है, सेल कल्चर होड है हमारे पास, या दूसरे लफ्ज़ों में उसको हम क्या कहते हैं, लेमिनार फ्लो होड या बायोसेफ्टी कैबिनेट। कैबिनेट जो होता है वो अलमारी की तरह होता है। ये बेसिकली हमारे पास क्या होता है, अलमारी टाइप का होता है। जब आप उसमें काम करते हो tissue culture के अंदर, ठीक है, समझ लो कि ये इसका ये क्या है, पूरा इस तरह अलमारी टाइप का है छोटा सा, और इसका क्या यहाँ पे जो मेन डोर है ये आपके पास क्या होता है, ये मेन डोर होता है। नॉर्मली हमारे पास जो लेमिनार फ्लो यूनिट होता है या लेमिनार फ्लो होड होता है, उसी के अंदर ये मेन डोर जो होता है, इसी के अंदर हमने जो भी tissue culture को ग्रो करना है, जो भी प्रोसेस हमने करना होता है, इसमें क्या होता है, पूरा ये शीशा होता है। ये क्या होता है, पूरा ये डोर जो होता है, इसका मेन जो दरवाज़ा होता है आपकी तरफ जो होता है, आप यहाँ पे बैठे होते हैं, तो ये हमारे पास क्या होता है, यहाँ पे इस शीशे के अंदर दो बड़े टाइप के सुराख होते, इस साइज़ के सुराख होते जिसमें आपके हाथ अंदर जा सकते हो। आपकी पूरी बॉडी बाहर रहती है, जबकि आपके दोनों हाथ, एक हाथ इसके अंदर और एक हाथ इसके अंदर, अंदर की तरफ क्या होते हैं, शॉपर टाइप के ग्लव्स होते क्यों करते ये सारा काम? बायोसेफ्टी के लिए, ताकि जो भी चीज़ हम प्रोसेस हम अंदर कर रहे हैं tissue culture वाला, उसमें बाहर से कोई एजेंट ना आ जाए, कोई इस तरह प्रोसेस ना हो जाए जिसकी वजह से क्या हो जाए, काज हो जाए, म्यूटेशन काज हो जाए, जिसमें कोई चेंजेस आ जाए। तो ये सारा प्रोसेस उसी के अंदर सेफ्टी के लिए हम करते हैं। तो पहला जो यहाँ पे अपैरेटस हमें चाहिए वो लेमिनार फ्लो हुड आपके पास है, ठीक है। सेकंड आपके पास कौन सा चाहिए? इंक्यूबेटर चाहिए। इंक्यूबेटर किस काम के लिए चाहिए? हीटिंग के लिए, थोड़ा सा हीट अप करने के लिए। तो humid carbon dioxide incubator recommended normally. वो क्या होता है, थोड़ा सा ह्यूमिड फॉर्म का होता है, मतलब क्या है, नमदार टाइप का इस तरह होता है। कार्बन डाइऑक्साइड इंक्यूबेटर हीटिंग के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। वाटर बाथ भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, वाटर बाथ और साथ साथ सेंट्रीफ्यूज, जो प्रीवियस लेक्चर में ऑलरेडी आप लोगों ने सेंट्रीफ्यूगेशन पढ़ा हुआ है। रेफ्रिजरेटर और साथ साथ हमारे पास क्या होता है, फ्रीज़र। ये दो अलग अलग चीज़ है। रेफ्रिजरेटर का जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो कम होता है, जबकि फ्रीज़र का जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो कितना होता है हमारे पास, माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड आपके पास होता है। तो रेफ्रिजरेटर भी चाहिए और फ्रीज़र भी चाहिए। उसके अलावा सेल काउंटर, जिसके ज़रिए हम क्या कर सकते हैं, सेल को काउंट कर सकते हैं। Count is automatic automated cell counter और हेमोसाइटोमीटर। हमारे पास हेमोसाइटोमीटर आपके पास क्या है, ये वो डिवाइस है या वो मशीन है जिसके ज़रिए आप क्या कर सकते हो, सेल को काउंट कर सकते हो। उसके अलावा इन्वर्टेड माइक्रोस्कोप भी आपको चाहिए। लिक्विड नाइट्रोजन, कौन सी चीज़ चाहिए? लिक्विड नाइट्रोजन। फ्रीज़र चाहिए या क्रायोस्टोरेज कंटेनर चाहिए, जिसके ज़रिए आप क्या कर सकते हो, उसको प्रॉपर स्टोर कर सकते हो, ठीक है। लिक्विड नाइट्रोजन जो हमारे पास होता है उसकी क्या होती है, फ्रीजिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास क्या स्टेरिलाइज़र चाहिए, और स्टेरिलाइज़र नॉर्मली हमारे पास किस काम के लिए होता है, जरासीम को ख़त्म करने के लिए। इन केस अगर उसी कल्चर के अंदर जो आप यहाँ पे इसी के अंदर कर रहे हो, इन केस इस तरह एक पेट्री डिश के अंदर आप जो प्रोसेस कर रहे हो, अगर इसमें कोई जर्म्स थे तो वो स्टेरिलाइजेशन के ज़रिए क्या हो सकता है, ऑटोक्लेविंग के ज़रिए हम उसको ख़त्म कर सकते हैं। तो ये मेन एपरेटस है जो आपको बेसिकली किस काम के लिए चाहिए, tissue culture technique को परसू करने के लिए चाहिए। अब इसमें क्या होता है, मेन स्टेप हमारे पास क्या है, कौन कौन से स्टेप इसमें इस्तेमाल होते हैं। फर्स्ट वाला जो है आपके पास क्या है, जो मेन स्टेप आपके पास है सिलेक्शन। या आपने इसी तरीके से माइंड में रखना है। फर्स्ट आपके पास क्या है, सिलेक्शन कर दो। किस चीज़ की सिलेक्शन कर दो? Plant tissue, वो पार्ट जिससे आपने क्या करना हो, एक प्लांट है, प्लांट के किसी हिस्से से आपने जिस वाले हिस्से से आया वो आपने नॉर्मली तो हमारे पास क्या इस्तेमाल करते, नॉर्मली तो हमारे पास जो इस्तेमाल होता है apical bud, जो एंडिंग वाला होता है, लास्ट सिरे वाला जो होता है, ठीक है, नॉर्मल तो हम ये इस्तेमाल करते हैं। आप पहले क्या करो, selection of the plant tissue explant. Explant वो पार्ट होता है जो आपने यहाँ से हटाना है। फॉर एग्जांपल ये आपके पास ये पार्ट आपने हटा दिया, ये अभी आपके पास क्या हो गया, एक्सप्लांट। ये छोटा सा हिस्सा जो है, जो सेल है या tissue है, इसको हम फिर क्या कहेंगे, एक्सप्लांट कहेंगे। पहले आप क्या करो, सिलेक्शन कर दो। किस चीज़ की सिलेक्शन कर दो, एक्सप्लांट की सिलेक्शन कर दो कि मैंने काटना कहाँ से, ठीक है, कहाँ से इसको रिमूव करना है, या तो एंडिंग से जो इसका apical bud है बिल्कुल एंडिंग वाला, या यहाँ से। तो आप पहले क्या करो, selection of the plant tissue explant from a healthy vigorous mother plant. ये मदर प्लांट है, ये टोटल आपके पास मदर प्लांट है। किससे आपने एक्सप्लांट रिमूव करना है, वहाँ से सिलेक्शन उस किससे करनी है, हेल्थी विगोरियस। एक तो वो प्लांट क्या होना चाहिए, हेल्थी होनी चाहिए, सेहतमंद होना चाहिए। दूसरी बात क्या है, विगोरियस टाइप का मतलब क्या है कि उसमें ये कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि उस वो फर्दर सेल डिवीजन कर सकता हो। ये नहीं को इस एक ऐसे प्लांट से आप सेल या tissue कलेक्ट कर ले जिसमें डिवीजन कैपेबिलिटी तकरीबन क्या हुई हो, बिल्कुल ख़त्म हुई हो। This is often the apical bud. और ये जो एक्सप्लांट है, या ये क्या हो सकता है, या तो apical bud हो सकता है जो बिल्कुल एंडिंग वाला है, but can be other tissue, या दूसरे tissue भी हो सकते हैं। यहाँ से भी आप कलेक्ट कर सकते हो, आप रोड से भी सेलेक्ट कर सकते हो, कहीं से भी सिलेक्शन कर सकते हो। लेकिन नॉर्मली ऑफन जो होता है, वर्ड इस्तेमाल हुआ है ऑफन, वो कह रहे हैं ज़्यादातर जो होता है वो हम कौन से इस्तेमाल करते हैं, वो जो एंडिंग पॉइंट होता है। उसमें भी पॉइंट है कि एंडिंग पॉइंट हम क्यों यहाँ पे जो apical bud क्यों ले रहे, apical bud जो सिरे वाला पॉइंट होता है वो इसलिए लेते क्योंकि नॉर्मली आपने स्टेम देखे होंगे कि स्टेम अगर प्लांट के साथ यहाँ पे अटैच है तो नॉर्मली नीचे से क्या करते, ऊपर की तरफ ग्रो करते। ये वाला पार्ट जो होता है फर्दर ग्रो ऊपर नहीं जाता, ठीक है। इसका जो एंडिंग पॉइंट होता है उसमें सेल डिवीजन होती है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल सेल डिवीजन हो रही है, ठीक है, apical bud में सेल डिवीजन होती है, तो उसमें जो सेल डिवीजन की कैपेबिलिटी होती है वो ज़्यादा होती है, इसलिए हम प्रीफर करते हैं apical bud को। सेकंड हमारे पास जो स्टेप है वो कौन सा है, this tissue must be sterilize to remove microbial contaminant. क्योंकि आपने बाहर environment से इसको कलेक्ट किया तो लाजमी बात है कि इसके ऊपर क्या होंगे, जर्म्स मस्ट होंगे। क्या होंगे, माइक्रोबियल कंटेमिनेंट।
इस ये पार्ट जो होगा माइक्रोब इसके ऊपर मस्ट होंगे इस तरह। तो हम क्या कर लेते हैं, जो माइक्रोब की आलूदगी है वहाँ पे, जो माइक्रोब वहाँ पे मौजूद है, उसको पहले क्या कर लेते हैं, उस स्टेरिलाइजेशन उसकी करते, स्टेरिलाइज करते, जरासीम से पाक कर लेते इस एक्सप्लांट को। ये हमारा सेकंड स्टेप होगा। Establishment of the explant in a culture medium. Next step हमारे पास क्या होगा कि जब हमें ये कंफर्म हो जाएगा कि हमने क्या की साथ जितनी भी माइक्रोब इसके ऊपर थे, जो छोटा सा पार्ट हमने कलेक्ट किया हुआ था, वो छोटा सा पार्ट जो हमने कलेक्ट किया हुआ था, जो सेल था या tissue था, उसको स्टेरिलाइज करने के बाद कि इसके ऊपर माइक्रोब नहीं है, तो फिर उसको क्या कर लेते हैं, establishment of explant in a culture medium. उसको फिर नेक्स्ट स्टेप में हम कहाँ पे लगा लेते हैं, मीडियम के अंदर लगा लेते हैं। वो मीडियम जो हमने पहले से ब्रॉथ या जो एगर वाला था उसके लिए तैयार किया हुआ था, उसके अंदर हम क्या कर लेते, उसको लगा लेते, इस्टेब्लिश कर लेते। Medium sustain the plant cells and encourage division, it can be solid और लिक्विड। मीडियम क्या हो सकता है, सॉलिड भी हो सकता है या लिक्विड भी हो सकता है, दूसरे दोनों फॉर्म में हो सकता है या सेमी सॉलिड हो सकता है। वो कह रहे हैं कि सस्टेन द plant cell, जो सेल हमने वहाँ से कलेक्ट किए हुए उसको क्या कर लेते हैं, उसको सस्टेन करता है, बरकरार रखता है, एंड इनकरेज डिवीजन। और ये सेल जो आपने छोटा सा एक्सप्लांट की फॉर्म में कलेक्ट किया होता है, इसकी डिवीजन क्या कर लेते हैं, इनकरेज। इनकरेज का लफ्ज़ी मीनिंग क्या होता है, हौसला देना। लेकिन यहाँ पे हम क्या कहेंगे कि सेल डिवीजन को प्रमोट करता है कि फर्दर सेल डिवीजन। और सेल डिवीजन क्यों होता है, क्योंकि इसी मीडियम के अंदर हमारे पास जो उसको रिक्वायर्ड न्यूट्रेंट है, इस सेल को रिक्वायर्ड न्यूट्रेंट है ग्रोथ के लिए, वो सारा का सारा मटेरियल इसी मीडियम के अंदर क्या होता है, मौजूद होता है। इसलिए वर्ड इस्तेमाल हुआ है कि इनकरेज डिवीजन। अगर ये मौजूद नहीं होते न्यूट्रेंट तो ये सेल हो सकता है कि थोड़ा सा डिवीजन कर लेते हैं, लेकिन फर्दर क्या होता है, ये इसकी ग्रोथ नहीं होती। Number four, Each plant species and sometimes the variety within a species is particular medium requirement that must be established by trial and error. कुछ प्लांट स्पीशीज इस तरह होती है। अब ये मीडियम जो है ये तो पहले से हमें पता है कि फॉर एग्जांपल ये कोई भी एनीवन, कोई भी प्लांट जो आपको पहले से मालूम है उसकी आपने कॉपी बनानी होती है, ठीक है। लेकिन कुछ प्लांट स्पीशीज इस तरह होती है कि in some time the variety within species particular medium requirement, जिसकी मीडियम रिक्वायरमेंट हमें पहले से पता नहीं होती कि इसको न्यूट्रिएंट के तौर पे, ग़िज़ाइयत के तौर पे क्या क्या चाहिए, तो फिर हम क्या कर लेते हैं, must be establish by trial and error. तो उस मीडियम को, किस चीज़ की बात हो रही है, मीडियम की बात हो रही है यहाँ पे, तो उस मीडियम को हम किस तरह, किस तरीके से बनाते हैं, बाय ट्रायल एंड एरर, बार बार क्या एक दफ़ा हमने बना लिया, ठीक है, और बनाने के बाद जब हमने उसके अंदर क्या लगा लिया, उसी सेल को लगा लिया, तो उसकी ग्रोथ प्रॉपर नहीं हुई, तो हम क्या कर लेते, कुछ उसमें न्यूट्रन फर्दर जो है ऐड कर लेते, ठीक है। अगर फिर भी नहीं हुई तो फिर कुछ और ऐड कर लेते, अगर फिर भी नहीं हुई तो उसमें से कुछ क्या कर लेते, रिमूव कर लेते कि हो सकता है उसका साइड इफ़ेक्ट उसके ऊपर पड़ रहा हो जिसकी वजह से ग्रोथ नहीं हो रही है। तो इसको हम क्या कहते हैं, ट्रायल एंड एरर। बार बार एक चीज़ को रिपीट करना, लास्ट पे आपके, आपको पता चल जाएगा, उस मीडियम का पता चल जाएगा इसके लिए स्पेसिफाइड हमें ये मीडियम, इस मीडियम की क्या है ज़रूरत है, ठीक है। वो क्या है, हमारे पास कुछ प्लांट स्पीशीज़ जो है जो पार्टिकुलर मीडियम, जिसको एक ख़ास मीडियम चाहिए, जिसकी रिक्वायरमेंट क्या है, ख़ास होती है, वो नॉर्मल नहीं होती है। नॉर्मल तो आपको पहले से बाकी के लिए हवाले से आपको पहले से पता होता है। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारे पास क्या है, multiplication of the explant gives rise to callus. Word इस्तेमाल हुआ है callus. जब ये छोटा सा प्लांट जो था, जो सेल था, आपने जहाँ इसको कलेक्ट किया हुआ था, तो ये मीडियम के अंदर क्या हो जाता है, एक इससे एक सेल से क्या बनता है, दो सेल बन जाते हैं, डिवीजन स्टार्ट हो जाए, माइटोसिस उसमें स्टार्ट हो जाते हैं। फिर इसी सेल से फर्दर दो बन जाते हैं, इसी से भी क्या बन जाएंगे, दो बन जाएंगे। इसी तरह एक सेल जो होता है वो लार्ज नंबर ऑफ सेल आ जाते, ज़्यादा, मतलब पहले आपके पास क्या था, एक सेल था, अभी आपके पास क्या आ जाएंगे, चालीस पचास या हंड्रेड प्लस सेल आपके पास आ जाएंगे। इसलिए कहते हैं gives rise multiplication of explant. जब एक्सप्लांट की क्या हो जाती है, मल्टीप्लिकेशन हो जाती है, डिवीजन स्टार्ट हो जाती है, उसकी वजह से हमारे पास कौन सा स्ट्रक्चर आ जाता है, callus स्ट्रक्चर आ जाता है। अब callus स्ट्रक्चर कौन सा है, callus जो है a mass of loosely arrange cell, loosely arrange cell, cell होते सारे एक जगह पे, ये देखो, ये दो तीन चार पाँच, ये सारे सेल होते हैं, लेकिन अरेंजमेंट जो इसकी होती है एक दूसरे के साथ, ये क्या होती है, लूजली होती है, ठीक है, टफ नहीं होती, हार्ड नहीं होती, बिल्कुल टाइट नहीं होती एक दूसरे के साथ, लूजली होती है, ठीक है। तो उस लूजली जो अरेंज सेल होते हैं उसके मास को, ये प्रॉपर पूरा मास है, देखो ये पूरा मास है सेल का आया हुआ है, इसको हम क्या कहते हैं, callus का नाम दिया जाता है, which is manipulated by varying sugar concentration and the auxin, low cytokinin, high ratio to form multiple shoots. फिर इसको हम क्या करते हैं, मैनिपुलेट। मैनिपुलेट का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अपनी मर्ज़ी से एक चीज़ को चेंज करना, अपनी मर्ज़ी से क्या करना है, अपना मतलब जो है, मतलब का काम निकालने के लिए हम उसको क्या कर लेते हैं, मैनिपुलेट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल, एग्जांपल मैनिपुलेशन के हवाले से दे रहा हूँ कि अगर आपको कोई एक बात कह दें सिंपल वर्डिंग में कहते हैं कि फ़लाँ बंदे को बुला दो, तो आप जाके अपने लफ्ज़ों में जब आप उसको कहते हो, गुस्से से कह देते हो इस तरह कि फ़लाँ बंदा गुस्से में था और आपको जल्दी जल्दी बुला रहा था, तो आपने अपनी मर्ज़ी के हिसाब से जो आपका मतलब निकालना था उस अप, उस बात से वो आपने निकालना, आपने मैनिपुलेशन की। इसलिए कहते हैं कि जब ये callus आपके पास आ जाता है उसको फर्दर हम क्या कर लेते हैं, मैनिपुलेट कर लेते हैं by varying sugar concentration. Varying का मतलब क्या होता है, चेंज करना, तब्दील करना। शुगर कंसंट्रेशन इसी के अंदर हम क्या कर लेते, इसी लिक्विड के अंदर चेंज करते रहते बाई एंड द auxin. Auxin को हम क्या रखते हैं इस तरह लो, cytokinin हाई, cytokinin को हम क्या कर लेते हैं, अब ये हार्मोन है, ये दोनों जो है आपके पास auxin एंड cytokinin, ये दोनों आपके पास क्या है, हार्मोन है, प्लांट हार्मोन है, auxin एंड cytokinin. अब इस मीडियम के अंदर जो auxin हम पुट कर लेते हैं, एक तो आपको क्या कर लिया, शुगर पुट कर लिया, उसके बाद क्या किया auxin, और साथ साथ cytokinin भी इसी मीडियम के साथ टाइम टू टाइम जब callus बन जाता है तो आप ये चीज़ें आप चेंज करते, क्योंकि वेरिंग वर्ड इस्तेमाल हुआ है, तब्दील करते रहे तो या तो कम कर लेते हो या फिर क्या कर लेते हो, ज़्यादा कर लेते हो। लेकिन एक बात यहाँ पे वो कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि auxin को हम क्या कर लेते, लो रखते, कम मिकदार में रखते, जबकि cytokinin को हम क्या रखते, हाई रखते। तो रेशो, दोनों का रेशो, रेशो ऑलरेडी पहले से आपको पता है कि फॉर एग्जांपल अगर auxin आपके पास, auxin का रेशो जो है वो आपके पास वन है, तो इसी तरीके से cytokinin का रेशो फॉर एग्जांपल हम क्या रखते, फाइव फॉर एग्जांपल रखते। auxin का रेशो आपके पास क्या हो गया, वन हो गया, और इसी तरह cytokinin का रेशो क्या हमने रख दिया, फाइव रख दिया इस तरीके से, ठीक है। टू फॉर्म मल्टीपल शो, किस काम के लिए कि वो बनाए मल्टीपल शूट्स। ये पॉइंट जो है ये दिमाग में रखो। इस प्लांट को जो मीडियम के अंदर अभी callus फॉर्म में पड़ा हुआ है वो प्लांट जो है अब उससे हमने कौन सी चीज़ बनानी है, शूट बनानी है। जो झाड़िया फॉर्म की है, जो स्टेम फॉर्म की, उसको बनाने के लिए हमने cytokinin को क्या रखा, हाई रखा, ये माइंड में रखो। auxin को हमने लो रखा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ, यहाँ से आप यहाँ से ये डिड्यूस कर सकते हो, ये नतीजा मतलब निकाल सकते हो कि ये जो cytokinin है ये किस में हेल्प करता है, शूट को बनाने में हेल्प करता है। किसको, शूट को बनाने में हेल्प करता है।
फिर कह रहे the callus may be sub divided a number of time. अब ये जो callus आपके पास यहाँ पे मौजूद है, पचास साठ सेल है, एक सेल से पचास साठ सेल लूजली बाउंड है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, वो कह रहे हैं कि यहाँ पे सब डिवाइडेड, इसके बाद एक एक सेल फिर डिवाइड हो रहा है तो पचास से क्या आ जाएंगे, इस तरह सौ आ जाएंगे, सौ से दो सौ, इसी तरह कितने टाइम, मल्टीपल टाइम हमारे पास क्या हो रहा है, नंबर ऑफ टाइम क्या हो रहा है, वो डिवाइड हो रहा है। अब नेक्स्ट जो हमारे पास पॉइंट है वो कौन सा है, अब शूट हमारे पास आ गए, शूट आपके पास क्या आ गए, cytokinin के हाई होने की वजह से शूट आ गए। अब नेक्स्ट स्टेप जो हमारे पास क्या है, रूट फॉर्मेशन। अब शूट बन गए, अब नेक्स्ट इसका रूट बनने वाला अमल है। The shoot are transferred are growth medium with relatively higher auxin. ये देखो, ये माइंड में रखो, हायर auxin और cytokinin क्या होगा, लो होगा। पहले वाले में जब हमें क्या चाहिए थे, शूट चाहिए थे, तब हमने cytokinin को ज़्यादा रखा हुआ था उस मीडियम के अंदर। अब हमें शूट तो आ गए cytokinin के ज़्यादा होने की वजह से। अब नेक्स्ट जो हम क्या कर रहे हैं, जब हमने इसको, इस callus को चेंज किया एक दूसरे मीडियम के अंदर, उस मीडियम के अंदर हमने कौन सी चीज़ ज़्यादा रखी हुई थी, auxin का मिकदार ज़्यादा रखा हुआ था cytokinin के मुकाबले में। तो उस टाइम जब ये callus आ गया जिसका ऑलरेडी पहले से शूट मौजूद थे cytokinin की ज़्यादा होने की वजह से, अब auxin के ज़्यादा होने की वजह से, हायर auxin के ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, रूट बनने स्टार्ट हो जाएंगे। क्या बनने स्टार्ट हो जाएंगे, रूट बनने स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि cytokinin किस चीज़ की सेल डिवीज़न करता है या किस चीज़ को प्रमोट करता है, शूट बनने को, जबकि auxin किसको, रूट बनने को क्या करता है, फेवर करता है, उसको प्रमोट करता है। फिर कह रहे लास्ट वाला, the root shoots are potted up, deflask and harden up by gradually decreasing the humidity. अब रूट और शूट दोनों आ गए, ये शूट भी आपके पास आ गए और रूट भी आ गए। अब ये प्लांट अभी तक छोटा सा है, अब थोड़े से उसके पत्ते टाइप के प्लांट, छोटे टाइप के प्लांट है, फॉर एग्जांपल पत्ते छोटे से निकले हुए, वो कह रहे हैं आर पोटेड अप। हम क्या करते हैं, डिफ्लास्क कर लेते, क्योंकि अभी तक तो मीडियम के अंदर पड़ा हुआ था। अब हम क्या कर लेते, ग्रीन हाउस ऑलरेडी आपने पढ़ा होगा, उस ग्रीन हाउस के अंदर उससे पहले हम क्या कर लेते, उसको गमलों के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते। इसको हम क्या कर लेते, गमले के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते, ठीक है, इन हार्डन बाय, और उसको थोड़ा सा सख्त बनाते। किस तरीके से सख्त बनाते, अभी तो बिल्कुल हमारे पास ये तो लेबॉर्ट्री के अंदर था, इसने तो बाहर environment देखा ही नहीं था। अब हम उसको क्या बनाते, हार्डन, क्या सख्त बनाते, किस तरीके से, ग्रेजुअली डिक्रीजिंग द ह्यूमिडिटी, जो वाटर की क्वांटिटी है जो नम है, जो हवा में नमी जो है, उसको हम क्या करते हैं, आराम आराम से। ग्रेजुअली का मतलब ये वो एक टाइम पे नहीं कि आपके पास 80 परसेंट क्या थी, ह्यूमिडिटी थी उस लैब के अंदर जो आपने इस callus को प्रोवाइड की हुई थी, आपने डायरेक्टली 80 परसेंट से कहाँ पे आ गए, पाँच परसेंट। नहीं, पाँच परसेंट पे नहीं आना जल्दी। आपने क्या करना है, उसको उसको आपने आराम आराम से, मतलब क्या 80 परसेंट से 70 परसेंट, सेवेंटी से फिर इस तरह 65, फिर 60, इसी तरह आराम ग्रेजुअली आराम आराम से आपने क्या करना है, उस ह्यूमिडिटी को कम करना है। आपका मकसद क्या होना चाहिए, आपका मकसद जो है उस प्लांट को बाहर एनवायरनमेंट में जब आप लेके आते हो तो उसके लिए पहले से उसको सख्त बनाना है ताकि वो बाहर एनवायरनमेंट जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है उसको बर्दाश्त कर सके। Decreasing the humidity, this is necessary as many young tissue culture plant have no waxy culture to prevent water loss. ये क्यों ज़रूरी है, नेसेसरी, ये ग्रेजुअल हार्डन वाला प्रोसेस जो है ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो यंग tissue culture आपके पास, ये छोटा सा जो प्लांट आपके पास आया हुआ है उसमें ये कैपेबिलिटी नहीं होती है, हैव नो वेक्सी क्यूटिकल, उसके जो उसका जो सेलवाल होता है उसके सेलवाल के ऊपर वेक्सी क्यूटिकल नहीं होता, बाहर कवर नहीं होता, वेक्सी कवर नहीं होता, इसलिए नहीं होता टू प्रिवेंट वाटर लॉस, कि वो क्या करे उस वाटर लॉस को जो उससे ट्रांसपायरेशन प्रोसेस के ज़रिए जो वाटर ने रिलीज़ होना है ट्रांसपायरेशन प्रोसेस के ज़रिए उसको क्या करे, बचाए। उसके पास वो टेक्निक, वो मेथडोलॉजी अभी तक नहीं आई हुई थी। क्यों नहीं आई हुई थी? क्योंकि विक्सी क्यूटिकल उसका नहीं होता। तो इसी तरीके से जब हम उसको गमलों में ट्रांसफ़र कर लेते तो ह्यूमिडिटी आराम आराम से कम करें। इसी तरह नेक्स्ट टाइम पर हम क्या कर लेंगे, ग्रीन हाउस के अंदर उसको यहाँ पे रख लेंगे। जब ये गमले के अंदर क्या हो जाएगा, थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा ये प्लांट, फिर हम क्या कर सकते हैं उसको बाहर।